हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं आपके साथ वंदिता। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये डिज़ाइन बताऊंगी। ये वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ इंग्लिश में, लेकिन आज मैं इसको हिंदी में फिर से शूट करके और फिर से मैं अपलोड करूँगी। तो इस डिज़ाइन की बहुत ज़्यादा डिमांड मैंने देखी है यूट्यूब पे, तो इसीलिए मैं इसके साथ इतनी मेहनत कर रही हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रहे हैं और जैसे आप मेरे को सपोर्ट करते आए हैं, अपना प्यार देते हैं मेरी वीडियोस को, प्लीज़ ऐसा ही करते रहें और कोशिश कीजिएगा कि प्लीज़ सुपर thanks कीजिएगा। मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ इन वीडियोस के लिए, तो मैं डिज़र्व करती हूँ आप सुपर thanks करें। और आप ज्वाइन भी कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल को, जो ज्वाइन बटन आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे दिख जाएगा, जिसको ज्वाइन करने के बाद आप बहुत सारे डिज़ाइंस देख सकते हैं और उन्हें सीख सकते हैं। तो चलिए आज हम ये डिज़ाइन शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने काफ़ी बारीक ऊन ली है, थ्री प्लाई वूल है ये, काफ़ी बारीक है। और इसके साथ मैंने 2.5 पॉइंट mm क्रोशे का हुक लिया है। ठीक है, तो वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे स्लिप नोट बनाने से। आप ऐसे करके भी स्लिप नोट बना सकते हैं या हल्का सा ऐसे ट्विस्ट देकर ऐसे भी वीडियो को, ऐसे भी अपने पैटर्न को शुरू कर सकते हैं। ठीक है, अब इस पैटर्न के लिए मैं आपको बता दूं, मैं छोटा सा सैंपल आपको बना के दिखाऊंगी जिसको आप बार-बार रिपीट कर सकते हैं और बिल्कुल सेम आएगा। मैं इसमें ये हाफ, ये साइड का दिखाऊंगी, सेंटर का पूरा दिखाऊंगी और यहाँ का हाफ दिखाऊंगी। तो यहाँ से यहाँ तक का मैं डिज़ाइन पूरा दिखाऊंगी विद बॉर्डर, और आप इसको रिपीट कर सकते हैं। और इतने से सैंपल के लिए मैं 43 चेन्स बना रही हूँ। आप एक भी स्टेप को मिस मत कीजिएगा, आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए अगर आप अच्छा डिज़ाइन चाहते हैं। अगर आप बीच में आप मिस करेंगे स्टेप्स को तो ऐसा डिज़ाइन सेम नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो आप 43 चेन्स बना लीजिए। ये फाउंडेशन चेन होती है, तीन चार पाँच, तो आप 43 चेन्स बना लीजिए। ये देखिए मैंने 43 चेन्स, तिरालीस चेन्स बना ली हैं।
अब हम अपना पैटर्न शुरू करेंगे और इसके बाद 43 चेन के बाद हम एक चेन एक्स्ट्रा बनाएंगे शुरू करने के लिए। यही छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको बिल्कुल वीडियो के हर सेकंड में देखने को मिल जाएंगी, तो प्लीज़ इसको मिस मत कीजिएगा। अगर आपने ये एक चेन भी मिस की तो आपका पैटर्न अच्छा नहीं बन पाएगा और आप परेशान होते रहेंगे कि गलती कहाँ हुई। तो पहली चेन, अभी हमारी टोटल 44 चेन्स हो गई हैं। डिज़ाइन के लिए हमें 43 चेन्स चाहिए थी, शुरुआत करने के लिए हमें एक चेन एक्स्ट्रा चाहिए होती है, तो अब टोटल 44 चेन्स हो गई हैं। अब हम पहली चेन को छोड़कर दूसरी चेन में डबल क्रोशे बनाएंगे, ऐसे। अगली चेन में डबल क्रोशे बनाएंगे। ये हमने बॉर्डर शुरू किया है। बॉर्डर के लिए सबसे पहले हम ये फर्स्ट राउंड डबल क्रोशे की बेसिक लाइन बनाएंगे। डबल क्रोशे की बेसिक लाइन उसको बोलते हैं जब आप डिज़ाइन, जब अपने पैटर्न में कोई भी चेन या कोई भी डिज़ाइन नहीं डालते हैं, सिर्फ हर चेन में आप डबल क्रोशेज बनाते हैं। तो हर चेन में डबल क्रोशे बनाने को ही हम डबल क्रोशे की बेसिक लाइन बोलते हैं। तो अब हम इसमें कोई डिज़ाइन नहीं बनाएंगे, कोई चेन नहीं बनाएंगे, सिर्फ हर चेन में डबल क्रोशे बनाते रहेंगे। तो लास्ट में हमारे पास 43 डबल क्रोशेज तैयार हो जाएंगे और इसको हम अपने बॉर्डर का पहला राउंड बोलेंगे। ये पहला राउंड बन रहा है। तो आप यहाँ से यहाँ तक पूरा 43 डबल क्रोशे बना लीजिए। ये देखिए मैंने 43 डबल क्रोशेज बना लिए हैं। तो ये हमारा पहला राउंड बन गया है। दूसरे राउंड के लिए हम टर्न ओवर करेंगे। दूसरे राउंड में सबसे पहले हम एक चेन बनाएंगे, फिर पहले डबल क्रोशे के ऊपर ये जो पहली चेन है यहाँ पे एक डबल क्रोशे बनाएंगे और नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशे बनाएंगे और नेक्स्ट चेन में भी डबल क्रोशे बनाएंगे। और ऐसे ही एक और डबल क्रोशे की बेसिक लाइन हम रेडी कर लेंगे। ये देखिए ऐसे।
तो दूसरा राउंड भी बिल्कुल सेम आएगा, हमने कोई डिज़ाइन नहीं बनाना है, सीधा बस हम हर चेन में डबल क्रोशे बनाएंगे और फिर से 43 डबल क्रोशेज बनाकर यहाँ आ जाइए। देखिए मेरे ये 43 डबल क्रोशेज भी बन गए हैं। तो हमने दो राउंड्स डबल क्रोशे की बेसिक लाइंस की बनाई हैं। ये देखिए अब हम बॉर्डर के बीच में हैं। तीसरे राउंड के लिए हम सबसे पहले चेन बनाएंगे। ये चेन आपने हमेशा लास्ट तक बनानी है शुरू करने से पहले। कोई भी आप राउंड शुरू करेंगे तो आप चेन ज़रूर बनाएंगे। उसके बाद आप पहली चेन में डबल क्रोशे बनाएंगे और दो डबल क्रोशेज और बनाएंगे, यानी तीन चेन में लगातार तीन डबल क्रोशे हमने बनाए। इसके बाद हम दो चेन्स बनाएंगे, एक और ये दो। दो चेन्स को हम स्किप कर देंगे। तीसरी चेन में हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे और उससे अगली चेन में हम एक डबल क्रोशे और बनाएंगे। ठीक है, अब फिर से दो चेन्स बनाएंगे, दो चेन्स को स्किप करेंगे, तीसरी चेन में हम डबल क्रोशे बनाएंगे, अगली चेन में एक और डबल क्रोशे बनाएंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, हम दो चेन्स बना रहे हैं, दो चेन्स को स्किप कर रहे हैं और दो डबल क्रोशेज बना रहे हैं। ये हमारे बॉर्डर की, बॉर्डर का तीसरा राउंड है। दो चेन्स, स्किप दो चेन्स और दो डबल क्रोशेज, एक और ये दो। तो ऐसे ही आप यहाँ तक आ जाइए लास्ट तक। ये देखिए हमने शुरू में तीन थे, लेकिन यहाँ हमारे पास सिर्फ दो स्किप करने के बाद दो ही डबल क्रोशेज बचते हैं, तो हम यहाँ पे दो ही बना देंगे। तो यहाँ हमारा तीसरा राउंड भी कंप्लीट हो जाता है। अगले राउंड के लिए हम टर्न ओवर करेंगे, एक चेन बनाएंगे, पहले चेन में डबल क्रोशे बनाएंगे। यहाँ हमारे पास एक डबल क्रोशे है तो हम एक चेन बनाएंगे। अगर हमारे पास तीन चेन्स बची होती तो हम दो चेन बनाते और दो डबल क्रोशेज को स्किप करके ये जो ये जगह है इसमें से हम दो डबल क्रोशे बनाएंगे। अब दो चेन्स बनाएंगे, इन दोनों को स्किप कर देंगे, अगली जगह से हम दो डबल क्रोशे बनाएंगे।
इस राउंड में हमने जितने भी डबल क्रोशेज बनाने हैं वो टू चेन स्पेस में से ही बनाने हैं, यहाँ इनके ऊपर नहीं बनाने हैं। तो अब हम दो चेन्स बना दी, इनको स्किप कर दिया और यहाँ दो डबल क्रोशे बना दिए, एक और ये दो, दो चेन्स और अगली जगह से दो डबल क्रोशे। तो ये ऐसा दिखेगा। तो आप इसको भी यहाँ तक कंप्लीट कर लीजिए। लास्ट में मैं बता बताती हूँ ये कैसे बनेगा। ये देखिए, ये मेरा बन गया। लास्ट में देखिए हमारे पास तीन डबल क्रोशे से हमने शुरू किया था। अब यहाँ पे हम दो चेन्स बनाएंगे, दो को स्किप करेंगे और लास्ट में एक डबल क्रोशे बना देंगे ऐसे। और ये हमारा चौथा राउंड भी कंप्लीट हो गया है। अगले राउंड के लिए हम एक चेन बनाएंगे, टर्न ओवर करेंगे और फिर से पहली चेन में डबल क्रोशे, इन दो चेन में से दो डबल क्रोशे। अब हम फिर से डबल क्रोशे की बेसिक लाइन बना रहे हैं। इन दोनों के ऊपर दोनों चेन से भी डबल क्रोशे बनाएंगे। मतलब जितनी चेन्स हैं हम उतने डबल क्रोशे बनाएंगे और हमारे पास 43 चेन्स हैं। इस जगह से दो बनाएंगे क्योंकि हमने यहाँ पर दो चेन्स बनाई थी। दो डबल क्रोशे इन दो चेन्स में से बनाएंगे और दो डबल क्रोशे इस स्पेस से बनाएंगे। तो 43 डबल क्रोशेज हमारे पास होने चाहिए। आप लास्ट में यहाँ पर एक ही हमने यहाँ पे चेन बनाई थी तो हम यहाँ पे एक ही डबल क्रोशे बनाएंगे और लास्ट में ये डबल क्रोशे बनाकर 43 हमारे पास होने चाहिए और ये बना लीजिए। ये देखिए तिरालीस फोर्टी थ्री डबल क्रोशेज हमारे बन गए हैं। तो हमारे यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच राउंड्स हो गए हैं। छठा राउंड जो कि इस बॉर्डर का लास्ट राउंड है उसको भी हम बना लेंगे। पहले चेन मैंने बना ली है और पहली चेन में हम डबल क्रोशे बनाएंगे और ये लास्ट डबल क्रोशे की बेसिक लाइन है। हर डबल क्रोशे के ऊपर हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे और इसको बनाने के बाद हमारा बॉर्डर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये भी बना लीजिए, ये भी 43 डबल क्रोशेज बनेंगे। तो यहाँ तक बनाकर आ जाइए। ये देखिए मेरा सिक्स्थ राउंड भी कंप्लीट हो गया है। लास्ट में एक चेन बनाएंगे और यहाँ ये हमारा बॉर्डर बन गया है।
जो ऐसा दिखेगा। हम इस वीडियो को, इस डिज़ाइन को थ्री पार्ट्स में बनाएँगे। तो पहले पार्ट में हमने ये बॉर्डर बनाया है, सेकंड पार्ट में हम इसको हाफ तक बताएँगे और थर्ड पार्ट में हम बाकी हाफ जो बचेगा वो बताएँगे। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा वीडियोस के लिए बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन, बहुत सारे डिज़ाइन आने वाले हैं और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। Thank you, keep watching.